नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कोविड के कारण बच्चे पढ़ने लिखने में कितने हुए कमजोर, शीघ्र आने वाली है रिपोर्ट। कोविड 19 के कारण लंबे समय से स्कूलों के बंद रहने का कितना असर बच्चों की शिक्षा पर पड़ा है, इसका पता नेशनल अचीवमेंट सर्वे नैस 2021 की रिपोर्ट से होगा। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा यह सर्वे पिछले साल नवंबर माह में कराया गया था, जिसकी रिपोर्ट शीघ्र आने वाली है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग को यह जानकारी दी है। मंत्रालय ने इसके साथ ही रिपोर्ट में आने वाली बातें को मूल्यांकन करते हुए बच्चों की शिक्षा की भरपाई के लिए जिला स्तर पर योजना बनाने का सुझाव दिया है। Jharkhand सहित पूरे देश में नेशनल अचीवमेंट सर्वे पिछले साल 12 नवंबर को एक साथ कराया गया था। इसके तहत कक्षा तीन, पाँच, आठ तथा दस के लगभग एक लाख से अधिक बच्चों में शिक्षण क्षमता के आकलन को लेकर ओएमआर सीट पर परीक्षा ली गई थी। सूची नहीं भेजने वाले शिक्षकों पर होगी कार्रवाई। शिक्षा विभाग की ओर से जिले के माध्यमिक उच्च विद्यालय तथा प्लस टू उच्च विद्यालय में नियुक्त वैसे शिक्षक जिनके पास बीएड और एमएड की डिग्री है, उन स्कूलों से उनकी जानकारी मांगी गई थी, लेकिन आदेश जारी होने के बाद भी सभी शिक्षकों ने इसकी जानकारी विभाग को नहीं सौंपी है। निर्धारित तिथि खत्म होने के बाद भी 28 जनवरी तक सभी शिक्षकों को सूची देने को कहा गया था, जबकि अब तक मात्र 26 शिक्षकों ने ही इसकी जानकारी विभाग को सौंपी। जिले में ऐसे शिक्षकों की संख्या 100 से 150 है। कई बार रिमाइंडर भेजने के बाद भी शिक्षकों ने अपना नाम और जानकारी विभाग को नहीं दी है। विश्वविद्यालयों में 2500 शिक्षकों की होगी भर्ती। विश्वविद्यालयों में 2500 असिस्टेंट प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और प्रोफेसर की नई नियुक्ति शुरू होगी। इसमें नवंबर 2016 में विभिन्न विश्वविद्यालयों में एक सौ बासठ पदों के लिए निकाले गए विज्ञापन को वापस लेने और उन पदों को नई नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल करने की तैयारी की जा रही है। राज्य के विश्वविद्यालयों में वर्तमान में 2018 में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति निकालने की प्रक्रिया चल रही है। इसमें बैकलॉग पदों पर भरा जा रहा है, जबकि अगले महीने से पाँच सौ बावन नियमित पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। Jharkhand के दो मंत्रियों ने लिया संज्ञान, अनाथ बच्चों की सुरक्षा व शिक्षा देने का निर्देश। गुमला प्रखंड के चूहरू अहिरपुरवा गांव के तीन अनाथ भाई बहनों की दुख भरी कहानी को सुनने के बाद Jharkhand के दो मंत्रियों ने संज्ञान लिया है। दोनों मंत्रियों ने गुमला डीसी को निर्देश देते हुए तीनों अनाथ बच्चों की सुरक्षा व शिक्षा देने का निर्देश दिया है। साथ ही राशन कार्ड में तीनों बच्चों का नाम भी जोड़ने के लिए कहा है।
आज से वैलेंटाइन वीक शुरू। प्यार का महीना कहे जाने वाले फरवरी में सात से चौदह तारीख तक मनाया जाने वाला वैलेंटाइन वीक ढेर सारे संदेश और खुशियां लेकर आता है। रिश्तों को जीने वाले और प्यार करने वाले के लिए इस वीक को सेलिब्रेट करने की प्लानिंग हो चुकी है। वैलेंटाइन वीक के हर दिन का खास महत्व होता है। वैलेंटाइन डे रिश्तों के बंधन को मजबूत बनाता है। अब लव पर्सन के साथ ही अन्य रिश्ते भी इस वीक को सेलिब्रेट करने लगे हैं। अपनों से प्यार जताने के लिए कई तरह का उपहार देने का चालन है। इसे भुनाने के लिए बाजार भी तैयार है। इसकी कीमत दो सौ रुपये से शुरू हो जाती है। रेलवे का फर्जी नियुक्ति पत्र देकर ले गए बिहार, पाँच अपराधी गिरफ्तार। झारखंड के चतरा जिला पुलिस ने रविवार को फर्जी नौकरी दिलाने वाले अंतर्राज्यीय गिरोह का पर्दाफाश करते हुए पाँच आरोपियों को सदर थाना क्षेत्र के उट्टा मोड़ स्थित एक होटल से गिरफ्तार किया है। इस गिरोह ने नौकरी दिलाने के नाम पर एक युवक से साढ़े दस लाख रुपए की ठगी की थी। आरोपियों में उत्तर प्रदेश के सुल्तान जिला के चंदवा थाना क्षेत्र के इंदौली गांव निवासी अजय मौर्य, कुशीनगर जिला के पटहेरवा थाना क्षेत्र के दोघरा निवासी शुभम त्रिपाठी हैं। मोरहाबादी के दुकानदारों ने निकाला कैंडल मार्च। मोरहाबादी के सैकड़ों दुकानदारों ने रविवार को मान्या पैलेस से लेकर मोरहाबादी मैदान तक कैंडल मार्च निकाला। यहां पहुंचने के बाद इन दुकानदारों ने अपनी अपनी दुकानों के सामने खड़े होकर निगम और प्रशासन की उदासीन रवैया के प्रति शांतिपूर्ण तरीके से विरोध जाहिर किया। दुकानदारों ने कहा कि 10 दिनों से उनकी दुकानें बंद रहने से अब उनके लिए दो वक्त की रोटी का संकट पैदा हो गया है। इसी को लेकर यह मार्च निकाला गया है। आरक्षण की मांग को लेकर तीन दिनों तक धरना प्रदर्शन 23 मार्च को। झारखंड प्रदेश वैश्य मोर्चा पिछड़ा वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग को लेकर आंदोलन करेगा। संगठन की ओर से इस मांग को लेकर 23 मार्च से राजधानी में तीन दिनों तक धरना प्रदर्शन किया जाएगा। इससे पूर्व 13 फरवरी को गढ़वा, 16 को गम्हरिया, 20 को देवघर और 27 फरवरी को रांची में प्रमंडल स्तरीय सम्मेलन किया जाएगा। वहीं 9 मार्च को रजरप्पा में महिला सम्मेलन सह परिवार मिलन समारोह होगा। बैठक में संगठन का विस्तार करते हुए कंचन साहू को केंद्रीय सचिव माना गया। बजट में राज्य को साढ़े चार हजार करोड़ ज्यादा मिले, अर्जुन मुंडा। केंद्रीय जनजातीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने शनिवार को कहा है कि झारखंड के लिए केंद्रीय बजट में पहले के मुकाबले साढ़े चार हजार करोड़ अधिक का प्रावधान किया गया है, इसलिए झारखंड सरकार को चाहिए कि इसका लाभ देकर आगे बढ़े। मुंडा ने कहा कि झारखंड सरकार यह सुनिश्चित करे कि राज्य अब पिछड़ा न रहे। केंद्रीय मंत्री ने घोड़ाबांधा स्थित अपने आवास पर संवाददाता सम्मेलन में यह जानकारी दी है।
Jharkhand में कोरोना के चार सौ उनचास नए केस मिले, जबकि 715 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या सत्ताईस सौ नब्बे है। भारत में उनासी हज़ार निन्यानवे नए केस मिले, जबकि एक लाख नवासी हज़ार छः सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या ग्यारह लाख सात हज़ार पाँच सौ सत्रह है। Lata Mangeshkar के निधन पर दो दिवसीय राजकीय शोक। स्वर कोकिला और भारत रत्न Lata Mangeshkar का निधन हो गया है। वह बानवे वर्ष की थी। महान गायिका Lata Mangeshkar के सम्मान में राष्ट्रीय ध्वज दो दिनों तक आधा झुका रहेगा। छः व सात फरवरी दो दिनों का राजकीय शोक मनाने का निर्णय लिया गया है। इस दौरान Jharkhand में किसी भी प्रकार के राजकीय समारोह का आयोजन नहीं किया जाएगा। केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देशानुसार Jharkhand सरकार मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग द्वारा सूचित किया गया है कि Lata Mangeshkar का निधन हो गया है। उनके सम्मान में 6 फरवरी 2022 से दिनांक 7 फरवरी 2022 तक दो दिवसीय राजकीय शोक मनाने का निर्णय लिया गया है। कोडरमा में प्रतिमा विसर्जन जुलूस के दौरान दो पक्षों में झड़प, आठ घायल। कोडरमा जिला अंतर्गत मरकचो थाना क्षेत्र के उत्तरी पंचायत मरकचो के करबला नगर में प्रतिमा विसर्जन के लिए निकले जुलूस में दो पक्षों में विवाद के बाद झड़प हो गई। घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुँचे पुलिस प्रशासन की तत्परता से मामले को शांत कराया गया। हालाँकि झड़प के दौरान एक पक्ष के पाँच और दूसरे पक्ष के एक बच्चा समेत दो अन्य यानी कुल आठ लोग घायल हो गए। बाबा भोलेनाथ का चढ़ा तिलक, तेईस दिन बाद होगा विवाह। बसंत पंचमी के मौके पर बाबा बैद्यनाथ को पूरे विधि विधान से मंत्रोच्चारण के साथ तिलक चढ़ाया गया। इसके तेईस दिन बाद एक मार्च को महाशिवरात्रि के दिन गौरी संग बाबा का विवाह होगा। बाबा को तिलक चढ़ाने के लिए बाबा मंदिर में मिथिलांचल से आए तिलकहरुओं की भीड़ उमड़ी। बाबा को जलार्पण के बाद अबीर चढ़ाकर तिलकहरुओं ने मंदिर परिसर में एक दूसरे को अबीर लगाकर होली की शुरुआत की। इसके बाद तिलकहरू वापस अपने ठहराव स्थल पर पहुँचे और जमकर होली खेली। Jharkhand में दो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में नामांकन शुरू। नेशनल मेडिकल कमीशन द्वारा निजी मेडिकल कॉलेजों की 50 प्रतिशत सीटों पर सरकारी मेडिकल कॉलेजों के समान शुल्क निर्धारित किए जाने के आदेश से Jharkhand में भी एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाले मेधावी विद्यार्थियों का बड़ी राहत मिला है। राज्य में निजी क्षेत्र के दो मेडिकल कॉलेजों को इस साल एमबीबीएस में नामांकन की अनुमति मिली है। दोनों मेडिकल कॉलेजों में इस साल कुल 125 सीटों पर नामांकन होना है। इसमें आधी सीटों पर पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों को सरकारी मेडिकल कॉलेज के समान ही शुल्क देना होगा।
मुंबई में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा का अनावरण। महाराष्ट्र के मुंबई में रहने वाले Jharkhand के लोगों ने जन भागीदारी से एक शानदार पहल की है। मुंबई के वाइस ईस्ट के चिचोटी फाटा में झारखंडी एकता संघ ने भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा का अनावरण किया है। पाँच फीट लंबी भगवान बिरसा मुंडा की यह प्रतिमा मेटल की बनी हुई है। मुंबई में भगवान बिरसा मुंडा की यह दूसरी प्रतिमा है। इससे पूर्व गोरेगांव के आर्या कॉलोनी में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा लगाई गई है। hemant Soren के हाँ में हाँ नहीं मिलाएगी कांग्रेस। आरपीएन सिंह के पाला बदलकर भाजपा में जाने के बाद Jharkhand में नए सिरे से सक्रिय हुए कांग्रेस अब अपने तेवर आक्रामक करेगी। टीम कांग्रेस को आला कमान ने परफॉर्म करने का टास्क दिया है। कहा गया है कि इन एजेंडों पर फोकस करें जो कांग्रेस के चुनावी वादे में शामिल रहे हैं। इसमें राज्य में पिछड़ों का आरक्षण चौदह प्रतिशत बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत करने का एजेंडा सबसे महत्वपूर्ण है। हालाँकि पूर्व कांग्रेस प्रभारी आरपीएन सिंह ने भी इस दिशा में दबाव बनाने की रणनीति बनाई थी, लेकिन यह कारगर नहीं हुआ। कांग्रेसियों ने इसे लेकर बात आगे बढ़ाई, लेकिन इसका कोई नतीजा नहीं मिला। कैबिनेट की बैठक 10 फरवरी को होगी। मंत्रिपरिषद की बैठक गुरुवार शाम चार बजे Jharkhand मंत्रालय स्थित मंत्रिपरिषद कक्ष में होगी। कैबिनेट की बैठक को लेकर मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग की ओर से जानकारी दी गई है। सूत्रों के अनुसार त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव सहित कई अहम प्रस्तावों पर मुहर लग सकती है। विकास विद्यालय से नामकुम, बिरसा चौक से सचिवालय, विवेकानंद स्कूल मोड़ से रिंग रोड, राजेंद्र चौक से सिरमटोली चौक तक फ्लाईओवर सहित अन्य सड़कों से संबंधित प्रस्ताव पर मुहर लग सकती है। अधिवक्ता कानून लागू करने के लिए बार काउंसिल ने दिया अल्टीमेटम। हाल के दिनों में वकीलों पर हुए हमले के बाद राज्य में वकीलों में रोष व्याप्त है। सभी वकील सरकार से अधिवक्ता सुरक्षा कानून अविलंब लागू करने की मांग कर रहे हैं। एक फरवरी को इसके लिए सांकेतिक आंदोलन किया गया था, लेकिन राज्य सरकार की ओर से कोई सकारात्मक रुख नहीं देखे जाने के बाद अब वकील बड़ा आंदोलन करने की तैयारी कर रहे हैं। Jharkhand राज्य बार काउंसिल ने सरकार को अल्टीमेटम दिया है और कहा है कि सरकार अविलंब अधिवक्ता सुरक्षा कानून लागू करे। लता जी की आवाज़ हमेशा हमारे दिलों पर राज करेगी, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने भारत रत्न स्वर कोकिला Lata Mangeshkar के निधन पर गहरा शोक व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि वह Lata Mangeshkar के निधन से मर्माहत हैं। यह देश और देशवासियों के लिए अपूरणीय क्षति है। आज हर किसी की आँखें नम है। मुख्यमंत्री ने कहा कि उन्होंने विभिन्न भाषाओं में लगातार तीस हजार गानों को अपनी सुरीली आवाज़ दी थी। इनकी आवाज़ ही उनकी पहचान थी।
लोहरदगा में घर बनाने के लिए नींव खोदने के दौरान मिले प्राचीन हथियार और औजार। लोहरदगा जिले में घर बनाने के लिए नींव खोदने के दौरान एक शख्स को तीर धनुष, भाला, कुदाल, फरसा, कुल्हाड़ी और पीतल के सामान के साथ प्राचीन हथियार और औजार मिले। जमीन मालिक सुमंत टाना भगत अपना घर बनाने के लिए जेसीबी से नींव की खुदाई कर रहे थे। इस दौरान जमीन के अलग अलग हिस्से से ये सामान मिले हैं। जमीन मालिक ने सारे सामान को सुरक्षित रखा है। मामला लोहरदगा जिला के सदर प्रखंड अंतर्गत बमनडिया गांव की है। Jharkhand में राशन वितरण अब ग्रेन एटीएम से। Jharkhand में राशन वितरण में माप तौल को लेकर मिल रही गड़बड़ियों की शिकायतों पर रोक लगाने की तैयारी चल रही है। इसके तहत खाद्य आपूर्ति विभाग ग्रेन एटीएम सेवा शुरू करने जा रहा है। विभाग की ओर से पायलट प्रोजेक्ट के तहत इसी वर्ष योजना शुरू की जाएगी। योजना को लेकर खाद्य आपूर्ति एवं उपभोक्ता मामले के निदेशालय की ओर से विज्ञापन निकाल कर निविदा आमंत्रित की गई है। कंपनियों से 21 फरवरी तक आवेदन मांगा गया है। लालू यादव 14 फरवरी को आएंगे Ranchi. चारा घोटाला मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को सीबीआई की विशेष अदालत 15 फरवरी को Ranchi में सजा सुनाने जा रही है। Ranchi जिले के डोरंडा कोषागार से एक सौ उनचालीस पॉइंट तीन पाँच करोड़ की अवैध निकासी का यह मामला है। इसे चारा घोटाला का सबसे बड़ा मामला कहा जाता है। सजा सुनाने के लिए लालू प्रसाद यादव 14 फरवरी को ही Ranchi पहुंच जाएंगे। 15 फरवरी को सुबह 10 बजे तक तैयार होकर वह होटल से सीधे कोर्ट पहुंचेंगे। Ranchi बाल सुधार गृह के झड़प में दर्जनों घायल। Jharkhand की राजधानी Ranchi के डुमरदगा स्थित बाल सुधार गृह में रविवार को आपस में ही बाल कैदियों के बीच हिंसक झड़प हो गई। इसमें करीब दो दर्जन कैदी घायल हो गए हैं, जिसमें एक की स्थिति गंभीर बताई जा रही है। घायलों को रिम्स भेजा गया है। मामले की सूचना मिलने पर सदर थाना पुलिस पहुंची। बीच बचाव करने गई पुलिस को भी बाल कैदियों ने निशाना बनाया। सदर थानेदार श्याम किशोर को भी चोट लगी है। स्कूली बच्चों को फिर से मिलेगा भोजन पैकेट। Jharkhand के स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को अब फूड पैकेट दिया जाएगा। राज्य में मध्याह्न भोजन के कुकिंग कॉस्ट की राशि से फूड पैकेट तैयार करके देने की एक बार फिर से तैयारी शुरू कर दी गई है। फूड पैकेट अप्रैल 2021 से जनवरी 2022 तक के लिए कक्षा एक से आठवीं कक्षा तक में पढ़ने वाले सभी बच्चों को दिया जाएगा। जामताड़ा के तीन सरकारी स्कूलों में होगी सीबीएसई की पढ़ाई। Jharkhand के जामताड़ा जिले के बच्चों को तीन सरकारी स्कूलों में सीबीएसई की पढ़ाई की सुविधा मिलेगी। इसके तहत प्रथम फेज में जेबीसी प्लस टू उच्च विद्यालय जामताड़ा में अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाई शुरू होगी। इन विद्यालयों को सीबीएसई बोर्ड की मान्यता को लेकर सभी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। सिर्फ विभाग की ओर से औपचारिकता बाकी है। इसके लिए Jharkhand शिक्षा परियोजना ने एनओसी का प्रस्ताव विभाग को भेजा था, जहां स्वीकृति दे दी गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.